Hello traders and welcome to the studio members. Angel One को आज के सेशन में हमने ट्रेड किया था। अभी जितने भी रूल्स और रेगुलेशंस आए हैं, इस वजह से मार्केट में हम थोड़ी सी उथल पुथल देख रहे हैं कि थोड़ी बहुत साइडवेजनेस मार्केट में दिख रही है, तो मार्केट को स्टेबलाइज होने में भी हो सकता है थोड़ा सा समय लग जाए। इसलिए स्टॉक सिलेक्शन करो या फिर आप डेरिवेटिव्स को भी ट्रेड करो, तो ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन में या स्क्रिप्ट के चूज़ को जब आप करो, उसको सिलेक्ट करो, तो उसमें थोड़ा सा एहतियात बरतना, इसके साथ ही काम करना। जैसे एंजल वन को आज के सेशन में हमने ट्रेड किया तो कोई बहुत हमें हार्ड वर्क इसके अंदर नहीं करना पड़ा था, सिंपली स्टॉक सेलेक्ट करके इसको शॉर्टलिस्ट किया था एंड ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया था। और आज के वीडियो में एंट्री लेने के तीन मेथड हम आपको बताएंगे, काफ़ी सही मेथड से इनका यूज़ अगर आप एंट्री लेने के लिए करते हो ना तो बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। जैसे कि एंजल वन को हम डे टाइम फ्रेम पर देखेंगे, यहाँ पर नेट की स्पीड सेट स्लो स्लो है। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग ड्राइंग में समझ लेते हैं। देखिए एक सेटअप होता है जिसमें प्राइस हमारा अप साइड की तरफ, जैसे एक ग्रीन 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 ग्रीन, ये पॉजिटिव कैंडल्स बनती चली जाती हैं। अभी हम डायरेक्ट ट्रेड नहीं कर देंगे, हमें वेट होता है यहाँ पर किसी भी एक नेगेटिव कैंडल का, ब्लैक या रेड जैसी भी हो, एक नेगेटिव कैंडल का वेट हम करते हैं। इसका यूज़ लोअर टाइम फ्रेम पर भी करते हैं और हायर टाइम फ्रेम पर भी करते हैं। अब जैसे एंजल वन में हमने इसका यूज़ हायर टाइम फ्रेम पर किया, जैसे ही प्राइस हमारी इस बेरिश कैंडल के बेरिश कैंडल को एज अ रेजिस्टेंस उसने रिएक्ट किया, और जैसे लोअर टाइम फ्रेम पर आज फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हमने देखा कि सेम लेवल पर इन्हीं दोनों पॉइंट्स पर जैसे हमको रिजेक्शंस दिखाई पड़े, हमने यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था बाई साइड में। क्योंकि ओवरऑल आप जब देखोगे, ये देखिए ओवरऑल देखिए एंजल ब्रोकिंग एंजल वन पूरी तरह से एक बुलिशनेस दिखा रहा है। वॉल्यूम्स हालांकि डाउन पड़ रहे हैं, इस वजह से हमने एक रेजिस्टेंस का ये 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 यहाँ पर एक ब्लैक कैंडल का हमने जस्ट वेट किया। अब अगर प्राइस हमारा ये वीक है ना तो इस ब्लैक कैंडल के नीचे से नीचे की तरफ गिर जाएगा, लेकिन जैसे इसने ब्लैक कैंडल को अप साइड की तरफ ब्रेक किया, यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई नहीं। और अप साइड में इस जगह पर एक रेजिस्टेंस हमने आइडेंटिफाई किया था, अपना टारगेट आइडेंटिफाई किया था डेली टाइम फ्रेम पर। सेम चीज़ जब इसको थोड़ा सा और बैक करेंगे एंड ये ये कुछ पॉइंट्स बन रहे हैं, ब्लैक वाली कैंडल्स का एक पूरा एक ग्रुप है, इन्होंने रेजिस्टेंस बनाया था। अभी इसी रेंज को हम आगे की तरफ अगर निकाल देते हैं तो आज का टारगेटेड पॉइंट आपको दिख जाएगा। और प्राइस क्या कर रहा था ना, उसने डबल टॉप बनाया सबसे पहले, उसके बाद में ट्रिपल टॉप बनाया। हालांकि इसके यूज़ हम इतना करते नहीं, डबल टॉप ट्रिपल टॉप, लेकिन कहीं कहीं पर जहां लगता है कि करना चाहिए वहीं पर इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें इसके ऊपर ज़्यादा बिलीव होता नहीं है। चाहे तो ट्रिपल टॉप हो चाहे डबल टॉप हो, इसके साथ साथ में प्राइस एक्शन का यूज़ होगा ही होगा। अब यहाँ पर देखिए फिर से अभी लोअर टाइम फ्रेम पर क्या इसके अंदर हमने एनालिसिस की थी, उसको आगे की वीडियो में हम लोग देखेंगे। और इपिका लैब जो ट्रेड हमने किया था लास्ट सेशन में, जो, जो लास्ट ट्रेड अपना था इपिका लैब था, उसमें भी देखिए एंट्री के मेथड्स आप कहीं ना कहीं देखोगे एक ही जैसे रहे हैं लगभग लगभग। उसका स्क्रीनशॉट भी हम कोशिश करेंगे बगल में लगा देंगे। उस ट्रेड में भी हमें करीब पंद्रह या सोलह के आसपास का कुछ का प्रॉफिट हुआ था, पंद्रह सोलह हज़ार का। तो यहाँ पर ऑर्डर बुक ओपन कर लेते हैं। टोटल देखिए क्वांटिटीज हमारी है सिक्स ट्वेंटी फाइव के अराउंड क्वांटिटीज़ हमने इसके अंदर एग्जीक्यूट की थी। मॉर्निंग में पंद्रह जीरो छः के आसपास हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। एग्जैक्ट पंद्रह सौ छः पर अपनी एंट्री थी, क्योंकि जिस ब्लैक कैंडल का भी हम जिक्र कर रहे हैं तो उसका हाई कहीं ना कहीं वही था। इसको ओके ठीक है। स्टॉप लॉस जो हमने लगाया था One five zero one point two zero का स्टॉप लॉस था और जो प्रॉफिट्स बुक किए थे one five two eight point eight zero के अराउंड कुछ प्रॉफिट हमने इसके अंदर बुक कर लिए थे। सो आज की ओवरऑल ट्रेड था। यहाँ पर हम लोग पोजीशन बुक ओपन करते हैं एंड प्रॉफिट जो आज का रहा हमारा fourteen thousand two hundred and fifty rupees के आसपास का प्रॉफिट है, which is enough. Last session भी हमारा जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था ठीक ठाक एक डिसेंट सा प्रॉफिट मिला था और आज के सेशन में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार में। ओके, नेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है। Fourteen fourteen thousand. Okay, so आज के वीडियो में जो चीज़ें हम बताएंगे ना आपको, एक तरह से एंट्री आप किसी भी ट्रेड में कर रहे हो, क्योंकि हाई टाइम फ्रेम तो उसके अंदर इंक्लूड होता ही है, तो एंट्रीज हम किस तरह से कर रहे हैं इसके ऊपर पूरा का पूरा आज के सेशन है। वीडियो अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला मेथड जो ट्रेड एग्जीक्यूट करने का है, एंट्री लेने का है, जिसका यूज़ हमने एंजल वन में किया है, आप इसी सिस्टम का, इसी मेथड का यूज़ जिस भी स्टॉक में आप इस तरह का सेटअप देखते हो आप उसमें कर सकते हैं। इसमें हम लोग प्राइस का तो यूज़ करते ही हैं, बट इसके अंदर हम वॉल्यूम्स का भी यूज़ करते हैं। अभी कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें हमने तीन सिस्टम्स बताए थे वॉल्यूम्स को रीड करने के। जब आप उस वीडियो को रिविजिट करोगे तो ये जो सिस्टम अभी हम आपको बता रहे हैं ये और भी ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा अगर आप वो वाला वीडियो देखोगे। पर सेम सिस्टम को हम एक बार और यहाँ पर क्लियर करेंगे। सबसे पहला तो अपना एक प्री डिफाइंड एरिया होता है। उस प्री डिफाइंड एरिया के पास में हो रही मूवमेंट से हमें मतलब है, इसके अगल बगल किस तरह की मूवमेंट्स हो रही है हमें उससे लेना देना ही नहीं है, क्योंकि अगर आपको प्राइस रीड करना है तो आपके पास आपका एक पॉइंट ऑफ एक्शन होना चाहिए। जैसे कि हमारे पास ये जो लाइन है ये मेरा एक पॉइंट ऑफ एक्शन। प्राइस ने हमारे रेजिस्टेंस को हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेक कर दिया, हाई वॉल्यूम्स के साथ ब्रेक, बट इन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट के साथ में जब आप देखोगे कि प्राइस हमारा रिट्रेस कर रहा है तो इसकी रिट्रेसमेंट पर आपको याद होगा हमने कई बार बताया है कि प्राइस जब किसी दिशा में एक मूव दिखाना होता है उसको, तो ये अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पर आने के बाद में इसके अंदर आप वॉल्यूम्स देखोगे अक्सर ड्राई हो जाते हैं, वॉल्यूम्स रुक जाती हैं। और इसके पीछे का लॉजिक ये होता है कि आप जिस स्पीड में दौड़ रहे थे उसी स्पीड में टर्न नहीं ले सकते, आपको अपनी स्पीड कम पड़े कम करनी पड़ेगी। सो वॉल्यूम्स रिप्रेजेंट करेंगी आपके प्राइस की स्पीड को। जैसे ही आप देखोगे कि प्री डिफाइंड एरिया के पास में जो वॉल्यूम्स हैं ये एवरेज से कम हो गई, मतलब एक तरह से ड्राई वॉल्यूम्स। आप ये समझ जाएगा कि प्राइस हर्डल ले रहा है किसी जगह पर। अगर इन वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट होता है तो प्राइस की मूवमेंट्स आपको अप या फिर डाउन साइड किसी भी दिशा में दिख सकती है। इसके लिए ज़रूरी होता है कि हम लोग पहले से अपना ट्रेंड आइडेंटिफाई करें। तो एंजल वन में क्या था, हमें बाइंग करनी थी, एंजल वन ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग है, तो प्राइस ने अप साइड की तरफ तो ब्रेकआउट दे ही दिया और हमारे प्री डिफाइंड एरिया मतलब कि डेली टाइम फ्रेम के लेवल पर आकर के इस जगह पर ये सस्टेन कर रहा है, रुक रहा है और वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं। तो इसका सीधा सा अर्थ ये होता है कि प्राइस के मूवमेंट्स जिस दिशा में हम लोग देखना चाहते हैं उस दिशा में ट्रेड्स एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्योंकि ये पूरे पूरे साइन होते हैं कि प्राइस में मूव्स आ सकते हैं अगर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए।
एंजल वन में आप देखोगे एक छोटी सी चीज़ होती है कि प्राइस अगर मॉर्निंग में कोई बड़ा सा मूव दिखा देता है तो पूरे दिन फिर वो स्टॉक साइड में रहता है। बट एंजल वन ने आज जिस लेवल को ब्रेक किया था, क्योंकि एंजल वन है तो आप इसको देखोगे इसके अंदर मिनिमम डेढ़ दो परसेंट, तीन परसेंट, साढ़े तीन परसेंट का मूव हो जाता है। और अगर सही जगह पर आपको ये स्टॉक मिल गया तो पाँच छः परसेंट का भी मूव एक एक दिन में मिल जाता है, क्योंकि एंजल वन काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल स्टॉक है। हम सेम अब जैसे एंजल वन आप देखोगे कि करीब दो परसेंट से ज़्यादा स्टॉक चला है। अब यही स्टॉक अगर हम ट्रेड कर रहे होते रिलायंस, और रिलायंस हमारे एग्जीक्यूशन से पहले दो परसेंट चल गया होता तो हम उसको ट्रेड नहीं करते। हिंदुस्तान यूनिलीवर को हम ट्रेड नहीं करते, मारुति को हम ट्रेड नहीं करते, एक्सिस बैंक को हम ट्रेड नहीं करते, क्योंकि इन जितने भी स्टॉक्स अभी हमने बताए इनके नेचर होते हैं कि अगर मॉर्निंग में दो परसेंट ये चल गए तो फिर पूरे दिन ये साइडवे ही रहेंगे, आप चाहें जो लगा लो। बहुत ही रेयर केस में या काफ़ी अच्छा दिन होता है तब इस तरह की चीज़ होती है कि दो परसेंट चल जाने के बाद में फिर वो और भागता है, अदरवाइज ऐसी चीज़ नहीं होती है। सो, यहाँ पर क्या हुआ कि मॉर्निंग में एंजल वन ने मूवमेंट दिखा दिया, बट जिस जगह पर आकर के सस्टेन हो रहा था ना, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ थी कि प्राइस हमको एक अच्छा खासा टारगेट एंजल वन दिखा सकता है। क्या समझ में आया? यहाँ पर एंट्री लेने के लिए आपके पास ये जो सबसे पहला मेथड है, आपके पास आपका एक प्री डिफाइंड एरिया है, एक प्री डिफाइंड लेवल होना चाहिए। प्राइस आपके लेवल को वॉल्यूम के साथ ब्रेक करे, लेवल का भी ब्रेकआउट हो रहा है और यहाँ पर वॉल्यूम्स का भी ब्रेकआउट हो रहा है। ये रिप्रेजेंट करता है कि प्राइस ने आपके लेवल को ब्रेक कर दिया है वॉल्यूम के साथ में। अब यहाँ पर क्या होता है, कंफर्मेशंस के तौर पर कि प्राइस हमें रिट्रेसमेंट एक हम देखते ही हैं। आप चाहो तो यहाँ पर एक एग्रेसिव एंट्री भी ले सकते हो। कई बार होता है कि प्राइस फिर आपका नीचे की दिशा में नहीं आता है मूव करने, बट अगर प्राइस की रिट्रेसमेंट का वेट करते हो तो पता है यहाँ पर क्या होगा, आपको वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस मिल जाते हैं। जैसे ही प्राइस आपका रिट्रेस करने के लिए आपके प्री डिफाइंड एरिया पर आए ना, तो वॉल्यूम्स के कंफर्मेशन ऐसे मिलेंगे कि आपका एरिया अगर सही है, लेवल सही है, तो यहाँ पर प्राइस रुकेगा, सस्टेन होगा। इसका मतलब ये होता है कि आप यहाँ पर अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस ले सकते हो। मार्केट में इस जगह से मूवमेंट या किसी भी दिशा के मूवमेंट्स हो सकते हैं। तो जैसे ही प्राइस आपके इस एरिया पर आया, आप समझ लो कि एंट्रीज के कंफर्मेशंस मिल रहे हैं। ब्रेकआउट हुआ है एक रिट्रेसमेंट डाउन साइड की तरफ, और जैसे ही यहाँ पर आप देखोगे कि प्राइस ने कोई छोटे टाइम फ्रेम पर भी अगर अपना कोई रेजिस्टेंस ब्रेक किया ना, आप यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो और जो आपका स्विंग लो होगा वहाँ पर आपको टारगेट लगाना होगा। आई होप कि समझ में आया। इसका बहुत अच्छा एग्जांपल आपको एंजल वन में आज के दिन मिल जाएगा। जैसे कि ये देखिए, ये ब्लैक वाली कैंडल है, ब्लैक वाली कैंडल का हाई हमारा जस्ट मार्क है और ये मेरा प्री डिफाइंड एरिया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्राइस बहुत स्पीड से अप साइड की तरफ जा रहा है पिछले चार दिन से, एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच दिन से प्राइस लगातार अपसाइड की तरफ जा रहा है। ये जो लास्ट वाली अपनी कैंडल फॉर्म हुई है, लास्ट कैंडल ने क्या किया कि एक मदर कैंडल बना दी। यहाँ पर देखिए, इसने एक मदर कैंडल फॉर्म की और ये वाले जो सेशन रहा है अपना नाइन्थ जून का, यहाँ पर प्राइस ने अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा दिया।
ब्रेकआउट दिखा देने के बाद में प्राइस ने जो क्लोजिंग की है अपसाइड की तरफ की है, और जो last to last trading session रहा है इसमें भी प्राइस ने अपसाइड की तरफ क्लोजिंग कर। ये एक तरह की बुलिशनेस हो कि हम ऑलरेडी देख रहे हैं कि प्राइस हमारा डाउन से अप मूव दिखा रहा है। यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म की और इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट हो गया अपसाइड की तरफ, ठीक है। और वॉल्यूम्स देखिए यहाँ पर लो है, इसको भी देखते हुए चलिएगा। ये एक तरह का डाइवर्जन होता है कि प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है और वॉल्यूम्स नीचे गिरे हैं, तो कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि प्राइस की जो मूवमेंट है वो आपको डाउन साइड की तरफ दिख जाता है, क्योंकि प्राइस स्ट्रांग नहीं है, सिंपल सी बात है। यहाँ पर क्या हुआ कि ये जो ब्लैक वाली कैंडल आप देख रहे हो, ब्लैक वाली कैंडल, इस जगह पर क्योंकि ऑलरेडी प्राइस ने यहाँ पर मदर कैंडल का ब्रेकआउट कर दिया और प्राइस ने अपसाइड की तरफ क्लोजिंग कर दी है, ये स्ट्रांगनेस होती है। और यहाँ पर क्या हुआ कि एक ब्लैक कैंडल बन गई, बट वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग हमको यहाँ पर वीकनेस दिख रही है। जैसे यहाँ पर एक रेजिस्टेंस फॉर्म हुआ, अब यहाँ पर हमें कंफर्मेशंस लेने होंगे कि अगर वाकई में वॉल्यूम्स कम हो रही हैं और हमारा स्टॉक वीक है तो वीक स्टॉक में क्या होना चाहिए, इस रेजिस्टेंस से फिर प्राइस हमारा नीचे की तरफ जाना चाहिए। ये चीज़ समझ में आ रही है? फिर से देखिए कि प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, वॉल्यूम्स गिर रही हैं, ठीक है। अब अगर इसको नीचे की तरफ गिरना है प्राइस को तो गिर जाए क्योंकि वॉल्यूम्स नहीं आ रही हैं, बट यहीं पर हम देखने की एक रेड कैंडल बन गई। अब वाकई में अगर हमारा प्राइस वीक है तो क्या करेगा, या तो हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई से नीचे की तरफ गिर जाए या तो फिर लो को तोड़ दे। इसे अप साइड की तरफ नहीं जाना चाहिए। ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि प्राइस ने हमारी एक मदर कैंडल का भी ब्रेकआउट किया अप साइड की तरफ और इसके भी ऊपर प्राइस जा रही है, तो ये तो एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट हो गया। ये तो समझ में आ गया, नहीं तो सिंपल वे में समझ में आ जाता है। अब यहाँ पर देखिए रेड कैंडल है। अब हम चलेंगे सीधे फाइव मिनट्स पर और जिन कंफर्मेशंस की हम आपसे ये वो ब्लैक वाली कैंडल है, हाई हमारा बारह जून की कैंडल का हाई। प्राइस ने मॉर्निंग में इन लेवल को हम डिलीट कर देते हैं। यहाँ पर देखिए ये हमारा एक प्री डिफाइंड एरिया है और इस एरिया का ब्रेकआउट प्राइस ने कैसे किया है, वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट हुए और प्राइस ने एक रिट्रेसमेंट दिखाया और आपके प्री डिफाइंड एरिया पर आकर के जाम हो गया एक तरह से, है ना, ये रुक गया। और यहाँ पर वॉल्यूम्स जब आप देखोगे तो पूरी तरह से ड्राई वॉल्यूम्स हैं, इनकी जो स्पीड हो रही है वो कम हो रही है। हमारे एंट्री लेने की जगह क्या है, 1506 एग्जैक्ट इसी जगह पर अपनी एंट्री। और जिस स्पीड से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया था, हमने यहाँ पर सिंपली जो मेरा स्विंग एरिया था यहाँ पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा दिए थे, क्योंकि अब अगर नीचे की दिशा में गिरना ब्रेक इन साइड हो जाएगा तो प्राइस हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे आकर के अगर ये क्लोजिंग कर देगा तो फिर ये या तो साइड भी हो जाएगा या फिर हमारा स्टॉप लॉस ले लेगा और प्राइस हमारा नीचे चला जाएगा। अगर इसे अपसाइड की तरफ जाना है तो फिर मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो जैसा जिस तरह से हम लोगों ने एनालिसिस की थी कि प्राइस में हमें एक एंट्री मिली और प्राइस सीधे अपसाइड की तरफ चला। ये सेकंड स्टेप है। पुरानी एक पीडीएफ रखी थी जिसका ये पेज है। ये जो तीन कैंडल्स के पैटर्न्स होते हैं, आप इसे मॉर्निंग स्टार, इवनिंग स्टार या फिर शूटिंग स्टार के नाम से जानते होंगे।
मतलब नहीं है उसको। सिर्फ काम की जितनी चीज़ें, क्या नाम है, कितनी कैंडल होती है, वीक होती है, क्या होता है, मतलब नहीं है उससे। अपने काम का क्या है सिर्फ उसको देखिएगा, बाकी सबको वॉश आउट कर दीजिए, बिल्कुल ज़रूरत नहीं उसकी। Rejection candle wick touching resistance, इसका मतलब समझ में आया? ये जो रेजिस्टेंस है ये यूं ही नहीं निकल आया है, ये रेजिस्टेंस होना चाहिए आपका प्री डिफाइंड एरिया, जो कि एंट्री एग्जीक्यूट करने से हायर टाइम फ्रेम पर ड्रॉ किया हुआ आपका रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट होता है। आप उसको जस्ट यूं ही नहीं ड्रॉ कर सकते कि हमने ये रेजिस्टेंस मान लिया। हमें ये भी कंफर्म करना पड़ता है कि क्या जिस रेजिस्टेंस के थ्रू हम अपना रिस्क लेने जा रहे हैं, क्या मार्केट भी उसे अपना रेजिस्टेंस मानती है। जहाँ पर आप दोनों लोग एक साथ आओगे, मतलब आप और मार्केट, वही एरिया आपका सही होता है। इसे प्रैक्टिस करने में थोड़ा सा टाइम जाता है। अब देखिए, जैसे कि ये आपका एक रेजिस्टेंस पॉइंट है वन और ये टू। होता क्या है, ये तीसरी कैंडल जैसे ही बनती है इसके नीचे प्राइस की क्लोजिंग, क्योंकि ये पीडीएफ सही नहीं है, यहाँ पर हम लोग बोल तो देते हैं कि देखिए बनाने वाले ने किस तरह से इस पीडीएफ को बनाया है। अब मान लीजिए प्राइस ने यहाँ तक एक रेड कैंडल बना दी, अब कौन जानेगा आप यहाँ से कैसे एंट्री ले सकते हो। प्राइस तो अब नीचे की तरफ क्लोज हुआ है ना, प्राइस तो अब क्लोज हुआ, और अगर ये यहाँ पर क्लोज होगा, मान लीजिए हम एंट्री ले लेते हो प्राइस क्लोज नहीं तो यहाँ से प्राइस सीधे हमारा अप साइड की तरफ निकल जाता, तब क्या होता हमारा, हमारा तो स्टॉप लॉस चला जाता ना। तो प्राइस जैसे ही नीचे की तरफ आपको ये क्लोज करेगा ना, हमें एक रिट्रेसमेंट चाहिए ही चाहिए। विदाउट रिट्रेसमेंट आप सही रिस्क, एक मिनिमम रिस्क नहीं ले सकते। आप अपने पॉकेट के अकॉर्डिंग रिस्क नहीं ले सकते, आपको फिर यहाँ पर आंख बंद करके क्वान्टिटीज ऐड करनी पड़ेंगी। तो जैसे ही वन टू और ये थ्री, ये वाली जो कैंडल आप देख रहे हो, इसमें बस ये रूल सही है, रिजेक्शन कैंडल, ये आपकी रिजेक्शन कैंडल होनी चाहिए और ये रिजेक्शन कैंडल आपकी टच होनी चाहिए आपके रेजिस्टेंस से। जैसे प्राइस आपका रेजिस्टेंस से टच होगा, इसके नीचे ये रेड कैंडल फॉर्म होगी, रेड कैंडल के नीचे मार्केट जैसे क्लोज करेगी, रिट्रेसमेंट पर आप अपनी एंट्री लोगे। सबसे सही ये होता है कि जो सेकंड वाली हमारी फर्स्ट वाली जो रेड कैंडल है, इसके फिफ्टी परसेंट तक प्राइस आपका रिट्रेस हो जाए और तब हम एंट्री लें। स्टॉप लॉस बहुत छोटा आता है, लेकिन इसके लिए आपको कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ फिर गंवानी पड़ती हैं एक अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ लेने के लिए। जो मतलब की चीज़ है वो समझ में आनी चाहिए आपको कि एक दो तीन, ये तीन कैंडल्स बन गए। प्राइस ने जैसे इस रेड कैंडल के नीचे क्लोजिंग की है, एक रिट्रेसमेंट पर आप अपनी एंट्री लोगे, ठीक है। अब इसमें वॉल्यूम का किस तरह से यूज़ किया जाता है, अब जस्ट इमेजिन कि ये अपनी वॉल्यूम्स की बार है। यहाँ पर एक चीज़ आप ये देखना, सिर्फ जो हमारी सेंट्रल कैंडल बनती है, जो सेंट्रल कैंडल बनती है इसकी वॉल्यूम हाई होनी चाहिए। किस कैंडल से? जो इसकी लास्ट की कैंडल है। लास्ट की कैंडल आपकी रेड हो सकती है, ग्रीन हो सकती है, कैसी भी हो सकती है, पिन बार हो सकती है, डोजी हो सकती है, कैसी भी कैंडल हो सकती है, मारूबोजू हो सकती है, कैसी भी कैंडल हो सकती है।
बस वॉल्यूम उसकी कम रहेगी और जो हमारी कैंडल रेजिस्टेंस को टच करेगी इसकी वॉल्यूम ज़्यादा रहती है। तो इस कैंडल के नीचे क्लोजिंग और जो कैंडल ग्रीन वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग करती है, हमें इसके नीचे क्लोजिंग और एक प्रॉपर रिट्रेसमेंट चाहिए होता है। अब हम यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। यहाँ से फिर आपको एक अच्छा, एक बेहतर रैली मिलती है, एक अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो मिलता है। अब आप ये वाला चार्ट देखिए, I N G U S D T का चार्ट है। फोर आवर के टाइम फ्रेम पर हमने यहाँ पर अपना एक सपोर्ट ड्रॉ कर लिया। सपोर्ट क्यों है? क्योंकि इसी जगह पर आप देखोगे कि प्राइस की जो मूवमेंट्स हैं वो स्टक हो रहे हैं। रेजिस्टेंस ले रही मार्केट, रेजिस्टेंस ले रही मार्केट, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस एंड यहाँ पर देखिए अब ये सपोर्ट में कन्वर्ट हो चुका है। अब हम चलेंगे लोअर टाइम फ्रेम पर एंड लोअर टाइम फ्रेम पर देखेंगे चल करके कि क्या हमको हमारे इस सपोर्ट पर आकर एंट्री लेनी हो तो हम किस तरह से अपनी एंट्रीज ले लेंगे। एक चीज़ हमेशा याद रखना, कहीं पर भी किसी भी सेगमेंट पर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आपके पास आपका एक प्री डिफाइंड एरिया होना ही चाहिए। इसके बाद में ही फिर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। अब इसके जस्ट लो पर देखिए क्या है, ये एक वाइस वर्सा है, क्योंकि अभी जो हम लोग पीडीएफ देख रहे थे उसमें सेलिंग के कॉन्सेप्ट्स थे, इसमें जस्ट उसका वाइस वर्सा कर दिया गया। इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करिएगा। वहाँ पर ग्रीन कैंडल थी, यहाँ पर रेड कैंडल है। वॉल्यूम्स जब आप देखोगे तो वॉल्यूम्स भी आपको ज़्यादा दिखाई पड़ेंगे। और ये तीन कैंडल्स बनी हैं जिसमें से जो हमारी सेंट्रल कैंडल है ये रिजेक्शन के साथ बनी है, वन टू थ्री। और जैसे ही प्राइस ने देखिए हमारी इस कैंडल के ऊपर ब्रेकआउट किया, ये ऊपर की तरफ निकल गया जैसा कि उस पीडीएफ में था। अभी बताइए हम यहाँ पर कैसे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, क्योंकि ड्राइंग करना तो बड़ा आसान है। हम भी आपसे बोल देते कि देखिए यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया, आप ट्रेड कर लो। कैसे कर लोगे आप? प्राइस तो ऊपर चला गया ना। क्लोजिंग के बाद पता चला है कि प्राइस ने इस लेवल के अप में जाकर के क्लोजिंग दी है। यहाँ पर हमें प्रॉपर रिट्रेसमेंट चाहिए होता है, हम जल्दबाजी से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। तो जैसे ही प्राइस ने अप साइड की तरफ अपनी क्लोजिंग दी है, हम सिंपली अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जो जगह होगी हमारी वो इस ग्रीन कैंडल के कम से कम, कम से कम इस ग्रीन कैंडल के हाई पर ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अदरवाइज जैसा अभी हमने बताया था, आप इस कैंडल का फिफ्टी परसेंट निकालोगे और वेट करोगे कि प्राइस हमारा इस कैंडल के फिफ्टी परसेंट तक रिट्रेस करे। ये थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, हो सकता है फिर आपको इसमें ट्रेड मिले ही ना, लेकिन अगर मिलेगा तो रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो अच्छा मिलेगा। लेकिन इसके पहले कुछ तैयारियां आपकी होनी चाहिए, ट्रेंड आइडेंटिफाई हो, पॉइंट ऑफ एक्शन आपका बना हुआ हो, आपके एंट्रीज के एक अच्छे खासे कंफर्मेशन हो। अब आप यहाँ पर काम कर सकते हो। अब देखिए जैसे ही प्राइस क्या करेगा ना, आपके इन वाले पॉइंट्स पर आ करके इसने रिट्रेसमेंट दिखाई, आप इस जगह से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो। छोटा सा स्टॉप लॉस आएगा और रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो जब आप देखोगे ना तो एक आपको एक बड़ा आर आर रेशियो देखने को मिलेगा। यह ना एक बड़ा आर आर मिलेगा। मार्केट तो चल चुकी है, हम चाहें तो उसको वन इस टू टेन कर सकते हैं, मतलब नहीं है उससे हमको। स्टॉक्स पर या डेरिवेटिव्स पर या किसी भी सेगमेंट में जो आप काम करोगे तो वन इस टू टू मिनिमम लेकर के तो निकलना ही होता है बाहर। उससे कम अगर लेकर के चलोगे वन इस टू टू या वन इस टू थ्री तो लेना ही लेना है। वन इस टू वन में कोई काम नहीं होता सिवाय लॉस के, आप कुछ नहीं करोगे। स्कैल्पिंग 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 बोल बोल के सिर्फ और सिर्फ बेवकूफ़ बनते हो आप।
एंट्री ली निकल गया, एंट्री ली निकल गए। एक ट्रेड में आपने एंट्री ली हज़ार रुपये का प्रॉफिट मिला, दूसरे ट्रेड में जिसमें लॉस हुआ ना उसमें दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार रुपये के लॉस तक आप होल्ड करते रहते हो। पोजिशंस में एग्जिट करने की कोई तमीज़ नहीं है। लेकिन जब एग्जीक्यूशन होगा, नहीं सिर्फ एक लॉट ले लेते हैं, बस एंट्री लेंगे और निकल जाएंगे बाहर, थोड़ा सा प्रॉफिट, बस हज़ार रुपये का प्रॉफिट चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए, हम बहुत अच्छे इंसान हैं, हमें बहुत ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट नहीं चाहिए, हम छोटे में ही खुश हैं। ये सब बोल बोल के सिर्फ आप अपने आप को बेवकूफ़ी बनाते हो, क्योंकि आपसे एक स्टॉक की ट्रेडिंग तो संभलती नहीं है। आप जाते हो ऑप्शन ट्रेड करने के लिए, जब अकाउंट पूरा साफ हो जाता है, पूरा साफ हो जाता है, तो थोड़ी थोड़ी सी अकल आती है कि करें क्या। जब समझ में आता है कि क्या करें तो फिर दूसरा क्वेश्चन उठता है कि कैसे करें, शुरुआत कहाँ से करें, क्योंकि शुरुआत ही आपको जो शुरुआत हो रही वही गड़बड़ है। आप ऑप्शन से अपनी शुरुआत करने जा रहे हो, है ना, यहीं से आपके नीचे गिरने का रास्ता पहले ही रेडी है, पहले ही तैयार है। तो फिलहाल इसके ऊपर तो डिस्कशन हम नहीं ही कर रहे हैं, टाइम काफ़ी ज़्यादा वेस्ट होता है। जिस भी सेगमेंट में आप काम करो, कम से कम वन इस टू थ्री टू का रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो रखो। जिस भी ट्रेड में आपको वन इस टू टू कम से कम नहीं मिल रहा है ना, वो ट्रेड सेक्रीफाइस कर दो, नहीं करना है हमें। ऐसे कुछ रूल्स और रेगुलेशंस बना करके ही काम होगा। आप आंख बंद करके बस एक ग्रीन कैंडल देख ली भाई, ऐसे काम नहीं चलता है। एनालिसिस आनी चाहिए, कैंडल से कैंडल को टच करना आपको आना ही चाहिए, कैंडल से कैंडल को रीड करना आना चाहिए, उनके कनेक्शंस बनाने आने चाहिए। लोअर टाइम फ्रेम पर आप रीडिंग कैसे करोगे ये आना चाहिए। ये जो भी फॉर्मेशंस अभी हम आपको बता रहे हैं ना, आप इसको किसी भी स्विंग के पास में देख लो, किसी भी स्विंग के पास में, जैसे ये तो हमारा हायर टाइम फ्रेम का हो गया। आप देखिए अब इस जगह पर भी अगर आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो आप अपने फॉर्मेशंस के वेट करो, फॉर्मेशंस के बन जाने का वेट करो, वो चीज़ नहीं मिली तो छोड़ दो, फिर दूसरी जगह पर आओ, आप यहाँ पर अपने स्विंग्स लगा लो एंड यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, वन टू थ्री सेम रिजेक्शंस मिल रहे हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई के ऊपर क्लोजिंग और वापस देखिए प्राइस नीचे की तरफ है। अब इस ग्रीन वाली कैंडल का आप फिफ्टी परसेंट निकाल लो, ये हो गया। इस जगह पर आप अपना स्टॉप लॉस लगा दो और अब ट्रेड एग्जीक्यूट करो। पोटेंशियल ज़्यादा है इसका, आपको रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो अच्छा मिलेगा। वन टू थ्री निकालो, आपको मिलेगा ही मिलेगा, मिल जाएगा। अब हम लोग आते हैं तीसरे एंट्री के मेथड पर। इसमें हम लोग किसी भी तरह से एक आप ये समझ लो कि फेक ब्रेकआउट क्या होता है। फेक ब्रेकआउट के लिए भी हमें हमारा एक प्री डिफाइंड एरिया चाहिए। उस एरिया के पास में कुछ मूवमेंट्स हैं, जैसे कि फेक ब्रेकआउट पिन बार और ये वाला, आप दो सेटअप्स देख रहे हो यहाँ पर। फर्स्ट सेटअप में प्राइस ने किसी तरह की कोई क्लोजिंग नहीं की है, यहाँ पर एक आपका प्री डिफाइंड एरिया, यहाँ पर प्राइस ने एक मदर कैंडल फॉर्म की और इस मदर कैंडल के ऊपर में जाकर के एक मूवमेंट दिखाया, बट ये जो मूवमेंट है ये फेल हो गया और प्राइस सीधे नीचे की तरफ आ गई। इसको कहेंगे फेक ब्रेकआउट। और अब जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया जाएगा वो हमारा ट्रेंड के अपोजिट डायरेक्शन में होगा। ट्रेंड के अपोजिट का मतलब कि जिस दिशा में प्राइस ने ब्रेकआउट किया हम उसके अपोजिट साइड में ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। कब? जब हमारी इस मेजर कैंडल का लो पूरी तरह से क्लोज कर देती है मार्केट, तब हम यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। इसमें ये नहीं होगा कि प्राइस ने जैसे ही हमारा कोई पिन बार बनाया और इस पिन बार के नीचे जैसे प्राइस निकला हमने शॉर्ट मार दिया। एक प्रॉपर वे में जिस तरह से हम लोग हमारी इस मेजर कैंडल के हाई पर क्लोजिंग का वेट कर रहे थे, हम इस कैंडल के नीचे क्लोजिंग का वेट करेंगे। लेकिन यहाँ पर हमें सपोर्ट ये मिल जाता है कि प्राइस ने एक फेक ब्रेकआउट अपसाइड की तरफ दिखाया है। ये एक्स्ट्रा कन्फर्मेशंस के तौर पर हम लोग इसका यूज़ करते हैं। यहीं दूसरी तरफ देखिए, प्राइस ने क्या किया, एक मदर कैंडल फॉर्म और इस मदर कैंडल के नीचे क्लोजिंग कर क्लोजिंग करने के बाद में ये थोड़ा सा टफ होता है क्योंकि मार्केट चल चुकी होती है, तो चली हुई मार्केट में हम बहुत अच्छे से समझा सकते हैं या खुद भी अगर बैठे हो तो समझ सकते हैं। आपको लगेगा कि प्राइस देखिए नीचे की तरफ आया है और यहाँ से सीधे ऊपर की तरफ चला गया, लेकिन हम ये कैसे पता लगाएंगे कि प्राइस जो अप साइड की तरफ गया है ये तो जाने के बाद समझ में आ रहा है ना कि एक डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग हुई और प्राइस ऊपर चला गया। अब यहाँ पर हमें समझ में आ रहा है, बट क्या हो सकता था कि जैसे कि इस जगह पर हमें एक प्रॉपर क्लोजिंग चाहिए थी, अभी यहाँ पर भी हमें क्लोजिंग चाहिए थी, वो तो हो गई, और प्राइस जैसे ही रिट्रेस कर रहा है हम यहाँ पर भी तो अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे, और अगर हम यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते सेल साइड में तो, तो हमारा स्टॉप लॉस चला जाता। फिर क्या करें, इसलिए हमने कहा ये थोड़ा सा टफ पड़ता है। टफ का मतलब यहाँ पर ऑब्जर्वेशंस बहुत स्ट्रांग होने चाहिए, अल्ट्रा स्ट्रांग ऑब्जर्वेशंस आपकी चाहिए। देखिए कुछ चीज़ें जो कि हमने ऑब्जर्व की हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। कोई भी ब्रेकआउट हैवी कैंडल के साथ में अगर मार्केट करती है तो वो ब्रेकआउट ज़्यादातर बार आप देखोगे कि फेल हो जाएगा। हैवी कैंडल्स अगर फॉर्म हो रही हैं तो उस हैवी कैंडल्स के बाद में एक रिजेक्शंस आता ही आता है। आपको हमेशा से इस रिजेक्शन कैंडल का वेट करना होगा और ये हर बार नहीं होता। प्राइस ने अगर बड़ी सी एक कैंडल बना दी है तो अभी हमने कहा ना कि हमेशा यहाँ पर आपको वेट करना होगा, एक रिजेक्शन आए, आप मैक्सिमम टाइम देखोगे कि वहाँ पर रिजेक्शन आता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि प्राइस फिर यहाँ से आपका नीचे भी निकल जाएगा, वो नीचे की दिशा में चला जाएगा। तो ऐसी कंडीशंस में अगर सेटअप के अकॉर्डिंग हम देखते हैं तो उन स्टॉक्स को हमें अवॉइड करना होता है। स्टॉक्स की मूवमेंट्स पर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। अब यहाँ पर जैसे ही प्राइस ने नीचे की तरफ क्लोजिंग दी, जैसे ही नीचे की तरफ क्लोजिंग दी, ये आपका एक प्री डिफाइंड एरिया होगा जहां पर ये एक्टिविटी चल रही है। आपको पहले से ही अवेयर रहना होगा, सावधान रहना होगा कि यहाँ पर आप ट्रैप हो सकते हो। और ये सारी की सारी एक्टिविटी चल रही है आपके सपोर्ट एरिया। अभी मैंने बोला ना, ये जितनी भी एक्टिविटी है सब आपके प्री डिफाइंड एरिया यानी सपोर्ट पर चल रहा है। प्राइस एक सपोर्ट को ब्रेक कर रहा है, नीचे की दिशा में आ रहा है, यहाँ से वापस प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है। यहाँ पर भी हम लोग ट्रेड अपना कब एग्जीक्यूट करते हैं, जैसे कि इस ब्लैक कैंडल की लो पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने का पॉइंट होता है, वैसे ही हमारी इस मेजर कैंडल के हाई के ऊपर जब मार्केट निकलती है तब हम लोग यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। Enter as price breaks back past inside bar और मदर कैंडल, कि यहाँ पर प्राइस ने एक फेक ब्रेकआउट दिखाया, प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया और झट से आप देखोगे कि सीधे ही ऊपर की तरफ चला। बहुत ज़्यादा चांस होगा कि प्राइस ने ये जो इंगल्फिंग फॉर्म किया है, आप इस सेटअप को जानते होंगे, इसे कहा जाता है इंगल्फ, इंगल्फिंग कैंडल। और जैसे प्राइस इस इंगल्फिंग को अप साइड की तरफ ब्रेक करेगी, मूवमेंट आप इसके अंदर बहुत बड़ा देखते हो। यहाँ पर भी देखिए सेम चीज़ हो रही है। पहले प्राइस ने एक स्ट्रक्चर फॉर्म किया, आप इसको बुलिश स्ट्रक्चर बोल सकते हो। जैसे ही इस बुलिश स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट अप साइड की तरफ हुआ, एक हैवी कैंडल आई और प्राइस सीधे नीचे की तरफ गिर गया। अक्सर आप देखोगे कि यहाँ पर आपको इंगल्फिंग पैटर्न ही दिखाई पड़ेगा ज़्यादातर। जैसे पिछले एग्जांपल में हम लोगों ने देखा था कि एक पिन बार बन रही है, दोनों ही चीज़ें होती हैं, बट यहाँ पर क्या हुआ कि प्राइस ने इंगल्फ, और इस इंगल्फिंग के बाद में जैसे ही प्राइस हमारे इन सपोर्ट, यहाँ पर देखिए क्योंकि ये ड्राइंग है तो आपको यहाँ पर चार कैंडल्स दिख रही हैं। लाइव मार्केट में आप देखोगे तो आपको पाँच छः सात कैंडल्स भी दिख सकती हैं, लेकिन सिमिलरिटी क्या होगी कि प्राइस आपका इस एरिया पर सपोर्ट ले रहा होगा और जैसे ही इस सपोर्ट को नीचे की तरफ तोड़ा जाता है आप शॉर्ट साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो और सेम चीज़ आपकी यहाँ पर प्राइस ने डाउन साइड की तरफ मूवमेंट दिखा और अगेन प्राइस आपका अप साइड की तरफ चला गया। ये ड्राइंग्स जितनी ईजी है ना, समझने में लग रहा हो कि तो बड़ा आसान है, कल से हम इसको ट्राई कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा अवेयर रहना। प्राइस के मूवमेंट्स को देख रहे हैं कि प्राइस किसी भी पैटर्न को जब ब्रेक करती है तो उसके अंदर मूवमेंट्स जो आते हैं ना, वो एक स्पार्क के मूवमेंट्स होते हैं। वॉल्यूम्स भी आप देखोगे कि हाई वॉल्यूम्स हो रही हैं और प्राइस आपका अप साइड की तरफ जाते जाते सीधे नीचे की तरफ गिर जाएगा, ऐसा आपने अक्सर देखा होगा। और जिस भी दिशा में मूवमेंट होता है ना, एक बड़ा एक अच्छा मूवमेंट होता है। अभी चार्ट के ऊपर आपको इसके कुछ एग्जाम्पल्स दिखाते हैं। अपोलो हॉस्पिटल का चार्ट है, इसके अंदर देखिए एक टॉप पर आपको फॉर्मेशन दिख रही होगी जो कि एक मदर कैंडल है। इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट प्राइस ने अप साइड की तरफ किया और जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया, इसके अंदर देखिए एक बियरिश पैटर्न फॉर्म हो गया। तुरंत प्राइस ने अप साइड की तरफ मूवमेंट दिखाया और सीधे प्राइस आपका नीचे की तरफ गिर गया। ये एक बियरिश पैटर्न है और इस बियरिश पैटर्न पर अभी हमने आपसे बोला था ना कि क्योंकि वो ड्राइंग थी तो वहाँ पर सिर्फ दो ही कैंडल्स थी। अब यहाँ पर देखिए ये मार्केट है, यहाँ पर आपको दो तीन चार पाँच छः कितनी सारी कैंडल्स बन रही हैं। और यहीं पर देखिए एक ये वाला भी पैटर्न अपना बना जो कि इंगल्फिंग था, जिससे कि रूल्स के अकॉर्डिंग तो इससे यहाँ पर फॉर्म होना चाहिए था, बट ऐसा कोई रूल होता नहीं है। अगर हमने इंगल्फिंग पैटर्न वहाँ पर बोला तो इसका मतलब ये है कि कोई ना कोई पैटर्न ऐसा कि जो प्राइस के मूवमेंट्स को डाउन साइड की तरफ शिफ्ट कर पाने में सक्षम हो ब्रेकआउट होने के बाद। तो यहाँ पर हमें एक मदर कैंडल फॉर्मेशन दिखाई पड़ी। तो जैसे ही प्राइस ने इस मदर कैंडल का ब्रेकआउट किया, फेक ब्रेकआउट, वापस से देखिए प्राइस हमारा रेंज के अंदर आया। अब हमें ट्रेड एग्जीक्यूट कब करना होगा, तो सबसे सही सबसे आसान तो ये होगा आपके लिए, सबसे सेफ तो ये होगा कि प्राइस जैसे ही इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग करें, आप रिट्रेसमेंट पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। और अगर थोड़ा सा आप रिस्क ले सकते हो या फिर अपने स्टॉप लॉसेस को आपको छोटा करना है तो यहाँ पर जो सेकेंड फॉर्मेशन फॉर्म होती है, इस फॉर्मेशन के पास में जैसे ही प्राइस क्लोज करेगा यहाँ पर रिट्रेसमेंट पर आप अपनी एंट्री लोगे। एंट्रीज दोनों ही जगह पर सही हैं, हम लोग ये नहीं कह सकते कि ये ये वाली सही है या ये गलत है, दोनों ही सही हैं। हाँ, एक पर अगर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो यहाँ पर हो सकता है आपका स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा है और दूसरे पर करोगे तो हो सकता है स्टॉप लॉस आपका थोड़ा सा छोटा है, बट एंट्रीज हमारी दोनों फाइनल है। हाँ, अगर हम इस ब्लैक वाली कैंडल की तरफ करते हैं, यहाँ से करते हैं तो थोड़ी सी आपको सेफ लगेगी, क्योंकि इस कैंडल के हाई के ऊपर हम लोग बाई करे थे, ब्रेकआउट फेल हुआ, प्राइस को नीचे आने दो, नीचे आने दो, और जैसे प्राइस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे आया आप यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। दूसरा एग्जांपल देखते हैं। प्राइस का ये अपना एक सपोर्ट पॉइंट है, ये एक सपोर्ट एरिया है। इसने क्या किया है, हमारे सपोर्ट के ऊपर देखिए कितनी बार इसने रिजेक्शंस दिखाए हैं, यहाँ पर देखिए, और इसका ब्रेकआउट कर दिया नीचे की दिशा में।
यहाँ पर अभी हमने क्या बताया था, पिन बार निकली। अब यूँ नहीं है कि हम सीधे सीधे पिन बार जैसे निकली हम यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर, क्योंकि मूवमेंट्स हुए हैं तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा अवेयर रहना होगा। जल्दबाजी में या फिर एक जो एग्रेसिव एंट्री बोली जाती है कॉमन लैंग्वेज में, आप यहाँ पर एग्रेसिव एंट्री नहीं लोगे। ये एक तरह का फेक ब्रेकआउट है। इसने मदर कैंडल्स फॉर्म की, प्राइस नीचे की तरफ है और सीधे ऊपर की दिशा में शिफ्ट हो गया। अब यहाँ पर हम लोग एंट्रीज कैसे ले सकते हैं, देखिए सबसे पहला, या तो इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई से आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, क्योंकि प्राइस एक फेक ब्रेकआउट करके आ रहा है ऊपर की तरफ, और ये जो ब्लैक वाली हमारी कैंडल जो मेजर कैंडल है यहाँ पर इसने क्लोजिंग कर दी है। तो रूल्स के अकॉर्डिंग तो प्राइस हमारा सपोर्ट पर है, एक फेक ब्रेकआउट हुआ है, रिजेक्शन, यानी कि यहाँ पर हमें बाइंग्स के कंफर्मेशन बहुत अच्छे मिल रहे हैं और बाइंग प्रेशर यहाँ पर आसानी से आप देख सकते हो। बाइंग प्रेशर और सेलिंग प्रेशर के ऊपर एक वीडियो बना करके, सेपरेट वीडियो बना करके हम अपलोड करेंगे, उसे काफ़ी कुछ समझ में आ जाएगा। बट यहाँ पर देखिए कैसे रिजेक्शंस हो रहे हैं, रिजेक्शंस के साथ साथ में वॉल्यूम्स के देखिए कितने अच्छे अच्छे ब्रेकआउट हो रहे हैं। वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं। अब देखिए इस ब्लैक वाली कैंडल के ऊपर क्लोजिंग, अब यहाँ पर क्या हुआ है, जैसे ही प्राइस, क्योंकि फर्स्ट एंट्री कहाँ पर हो सकती है, या तो यहाँ पर होगी और सेकंड एंट्री जो हमारी बनती है वो इस वाले पॉइंट पर। क्लोजिंग के बाद एक रिट्रेसमेंट कंपलसरी होता है, लोगे आप तो अच्छी बात है, वरना क्या होगा ना, इस तरह के केसेस में आपको या तो फिर एंट्री नहीं मिलेगी, या अगर आप एंट्री लोगे तो फिर स्टॉप लॉस बहुत बड़ा आएगा। तो ये दो एग्जाम्पल हमने दिखाए, आई होप कि आपको समझ में आएगा, क्योंकि फेक ब्रेकआउट जो चीज़ है ना, अगर आप उसका मार्केट में यूज़ करना सीख ले गए, अगर आपने मार्केट में यूज़ करना सीख लिया, क्योंकि फेक ब्रेकआउट के पास में ही आपको अक्सर पिन बार, बड़ी बड़ी पिन बार देखने को मिलती है। नोट कर लीजिए इस चीज़ को, 0.25, 0.30, 0.35, अगर इतने परसेंटेज की आपको पिन बार दिख रही है तो ये बहुत अच्छा रिवर्सल का साइन होता है। लेकिन कंडीशन यही है कि ये रिजेक्शंस आपको सपोर्ट या फिर आपके प्री डिफाइंड एरिया रेजिस्टेंस पर ही होने चाहिए। ये बहुत अच्छे से काम करते हैं, इसकी प्रैक्टिस करिएगा। कुछ अगर क्वेश्चन होता है इसको लेकर के, कहीं अगर कुछ कंफ्यूजन है या हम सही से अगर नहीं समझा पाए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चंस टाइप कर सकते हो। 101% आपको आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई मिलेगा, 101% आपको आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई मिलेगा। Okay, so thanks, good bye and we will meet again.